हाय दोस्तों, मैं अंजलि आपका स्वागत करती हूँ अपने unique kitchen में। और आज मैं आपके लिए लाई हूँ आलू बड़े। दोस्तों, मैं थोड़ी बिजी थी इसलिए आप लोग के लिए बीच में वीडियो नहीं ला पाई थी, उसके लिए रियली सॉरी। लेकिन अगली बार से मैं ध्यान रखूंगी कि आपको समय समय पर मेरी नई और अच्छी अच्छी रेसिपी आपको मिलती रहे। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल लिया है। यहाँ पर अब मैं डाल रही हूँ लगभग 1 से 1.5 कटोरी Besan. आलू वड़े को क्रिस्पी बनाने के लिए अब मैं डाल रही हूँ इसमें 1/4 कटोरी चावल का आटा। इन दोनों को अब हम आपस में अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। अब इसमें हम लगभग 1/4 चम्मच के करीब नमक ऐड करेंगे और फ्लेवर को बढ़ाने के लिए मैं अब इसमें अजवाइन ऐड कर रही हूँ, लगभग 1 से 2 टीस्पून। अब 1/4 चम्मच हम खाने का सोडा ऐड करेंगे। इसे बेकिंग सोडा भी कहते हैं। ये ऑप्शनल है। इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके एक अच्छा सा बैटर तैयार कर लेते हैं। पानी आप धीरे धीरे ही ऐड करें और ध्यान रखें कि इसमें गुठलियाँ नहीं आनी चाहिए। देखिए, अब हमें इसमें थोड़ी सी पानी डालने की और आवश्यकता है। अब हम थोड़ा सा इसमें और पानी ऐड करेंगे और फिर से इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। हमारा बैटर अभी भी ठीक है, इसमें थोड़ी सी पानी डालने की और आवश्यकता है। पूरे बैटर को तैयार करने के लिए लगभग मैंने 1 से 1.5 कप पानी का इस्तेमाल किया है और इसे अच्छी तरीके से हमें फेंटना है इसी तरह लगभग 10 से 15 मिनट। हमारा बैटर एकदम रेडी है, देख सकते हैं आप। ऐसे ही फ्री फ्लोइंग रखना है हमें, ना ही ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला।
ताकि हमारे मसाले Besan में अच्छी तरीके से कोट हो सकें। इसे हम 5 से 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए अलग रख देते हैं साइड में। और चलिए जल्दी से हम अपने आलू बड़े के मसाले तैयार कर लेते हैं। मसाला तैयार करने के लिए सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई को गरम कर लिया है। हमारी कढ़ाई गरम हो चुकी है। अब हम इसमें oil ऐड करेंगे, लगभग 2 से 3 बड़े चम्मच। oil गरम हो चुका है। अब हम इसमें लगभग 1 टीस्पून के करीब सरसों के दाने ऐड करेंगे। अब 1 टीस्पून के करीब jira ऐड करेंगे। अब 10 से 12 करी लीव्स डालेंगे। अब 7 से 8 बारीक लहसुन की कलियां ऐड करेंगे। इससे हमारे मसालों में फ्लेवर अच्छा आता है। अब 3 से 4 बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो आप हरी मिर्च कम इस्तेमाल करें। और इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। अब हम हमारे चॉप्ड अनियन ऐड कर लेंगे। मैंने 1 से 2 बड़े प्याजों को बारीक काट लिया है। अब रोस्टेड mungfali ऐड करूंगी। mungfali डालने से aloo bada का टेस्ट बढ़ जाता है। आप चाहें तो हरा मटर भी ऐड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं piyaj हल्के गुलाबी हो चुके हैं। अब हम आंच धीमी करके हमारे सूखे मसाले ऐड करेंगे। लगभग आधे टीस्पून के करीब हम लाल मिर्च ऐड करेंगे। आधे चम्मच के करीब हम हल्दी पाउडर इस्तेमाल करेंगे। 1 बड़ा चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर लेते हैं और 1 टीस्पून के करीब हम गरम मसाला ऐड कर लेंगे। साथ ही स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर के लिए हम मसालों को ऐसे ही धीमे आंच पर भूनने देंगे। बीच बीच में आप चम्मच चलाते रहें ताकि मसाले कढ़ाई में चिपके ना। मैंने 10 से 12 मीडियम साइज के उबले हुए आलू लिए हैं। हाथों की सहायता से इन्हें अच्छी तरीके से मैश कर लेते हैं। आलू गर्म है, सावधानी से आप इसे मैश करें, आपके हाथ जले ना। हमारे मसाले बहुत अच्छी तरीके से भुन चुके हैं। अब हम इसमें आलू ऐड करेंगे। अब हम मैश किए हुए आलू को ऐड कर लेंगे।
मसालों में अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे धीरे धीरे। आप देख सकते हैं आलू में मसाला पड़ते ही आलू का कलर कितना सुंदर दिख रहा है। देखिए हमारे मसाले अच्छी तरीके से मिक्स हो चुके हैं। हमारे आलू बड़े के मसाले एकदम रेडी हैं। अब हम इसमें सिर्फ धनिया ऐड करेंगे। बारीक कटे हुए धनिया ऐड कर लेते हैं। धनिया को आलू में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमारे मसाले एकदम रेडी है। अब हम इसे बंद करके ठंडा होने के लिए अलग रख देते हैं। गैस पर मैंने oil गर्म होने के लिए रख दिया है। थोड़े से मिश्रण को हाथों में ले लेंगे और इसे हल्के हाथों से और इसे मनचाहा शेप देंगे। इसी तरह हम सभी मसालों को शेप दे देंगे। हम सभी आलू बड़ों को एक एक करके Besan में डिप करके oil में ऐड और फ्लेम को हम लो में कर देंगे। इसे लो टू मीडियम में ही पकाना है। अब हम इसे हल्के हाथों से पलट लेंगे। इसे सावधानी से पलटें ताकि आपके हाथ जले ना। देखिए हमारे आलू बड़े कितने सुंदर गोल्डन कलर के तल के आए हैं और ये बहुत ही क्रिस्पी हैं। इसी तरह हम सभी हमारे आलू बड़ों को निकालकर अलग कर लेते हैं। देखिए हमारे आलू बड़े लग रहे हैं ना यम्मी यम्मी क्रिस्पी। ये दिखने में जितने खूबसूरत हैं, खाने में भी उतने ही टेस्टी हैं। सर्व करने के लिए हमारे गर्मा गर्म आलू बड़े तैयार हैं। इसे बना के आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you दोस्तों, ऐसी नई नई रेसिपी मैं आगे भी आप लोग के लिए लाती रहूँगी। जल्द ही हम एक नई रेसिपी के साथ फिर से मिलेंगे हमारे unique kitchen में।